हलो दोस्तों आपका स्वागत है मेरे यूटुब चैनल प्रपरिशन आउफ वीजूलाट में जहां आज हम पढ़ने जा रहे हैं जोती इंद्र मनी शंकर भट के बारे में तो चले शुरू करते हैं लेकिन शुरू करने से पहले अगर अभी भी आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और रैड बैल आइकन दबाना ना भूलेगा ठीक है तो चले शुरू करते हैं जोती इंद्र मन होन गुजरात में हुआ ठीक है तो इनका जो जनम हुआ था वो कब हुआ था हूँ clicking हूँ अथा और 1934 जो एंका जन है और कहाा पर हुआ था यह हुआ था बहाओं गुजरात में अभी हिदर्द चीज़ओं के लिएध मैं फिर्मस hai ऊथा फोटोग्राफ के लिए यह और भी कई चीजों के लिए इनए मिलती है इनी चीजों मैंमलती है चितर कला परंट पिरली उ determine ofography अर्रइमय screen के लिए है चलिए अगले पॉइंट पे चलते हैं, इनके शिक्षा एवं कला अधिन की बात करें, तो 1950 से 1956 तक जो है इनोंने अपनी प्रारंबिक शिक्षा या आरंबिक शिक्षा जो है महराजा सियाजी विश्व विध्याले बडोज़ा से प्राप्त की थी, वो किसके निर्देशन में प्राप्त की थी, वो कि थी अनस बेंदरे और केजी सुबर्डोज़ा मन्याम के निर्देशन में, तो अगर बाय चान से एक कोशन, पोछ लेते हैं, कि जो ती निर्देशन करभण ने अपनी प्रारंबिक शिक्षा कहां से प्राप्त की थी, अपनी प्रारंबिक कला शिक् जोती इंद्रमणी शंकर भट ने बड़ोधा विश्विध्याले से कला की शिक्षा का प्राप्त की थी तो ये 1950 से 1956 के बीच में प्राप्त की थी चलिए अगले पॉइंट पे चलता है 1953 में फ्रेसको और भित्ती चित्रकला का अध्यन राजिस्थान के वनस्थली विध्यापिट से इन्होंने किया था में Intaglio का अध्यन किया अब Academy Dobele में जो है इन्होंने Intaglio का अध्यन किया तो ये कोशन भी आ सकता है कि हाँ कोशन बनता है कि इन्होंने Intaglio का अध्यन कब किया तो इन्होंने Intaglio का अध्यन किया था 1960-1962 के बीच में और कहां पर किया था यह किया था अकैडमी डिबेले में और कहा है यह अकैडमी डिबेले? यह इटली के नैपिल्स में यह कोशन आपके बन सकते हैं और याद रखें कि जो भी NET के JRF के स्टूडेंट्स है जोती भट का कोशन जरूर आना है तो इसलिए आपको यह टॉपिक जरूर याद रखना है ठीक है उसके बाद अगले पॉइंट की बात करें तो इन्होंने जो है 1964 से 65 में Full Bright Scholarship के अंतरगत Pratt Institute of Printmaking New York से भी इन्होंने अध्यन किया तो अब अगर पूछ लेते हैं कि Full Bright Scholarship के अंतरगत जो है इन्होंने कहां पर अध्यन किया था कला का तो वो किया था Pratt Institute of Printmaking New York किस्टीस का अध्यन किया था Printmaking का अध्यन का अध्यन अब पूछले तक कि Printmaking का अध्यन कब किया था तो यह किया था 1964 से 65 में Printmaking का अध्यन कहां किया था तो यह किया था नियू यॉयॉर्क में ठीक है तो आपको छोटे छोटे पॉइंट है पर याद जरूर रखने है क्योंकि important point है उसके बाद जोती भट ने किन-किन माध्यमों से अपनी कला का सरजन किया तो जोती भट ने जो है etching, intaglio, screen printing photography, holography, nakashi, mural इन सभी माध्यमों से जो है अपनी कला का सरजन किया और अब जोती भट को मुखे रूप से किस रूप में जाने जाते हैं जोती भट तो मैंने अभी आपको starting में बताई दिया था कि ये printmaking के लिए जाने जाते है especially तो printmaker के रूप में जोती भट जो है जाने जाते है आगे बात करते हैं 1960 के दशक में जो है इन्होंने कैमरे का उपयोग किया अब इन्होंने कैमरे का उपयोग किया था इन्होंने कैमरे का उपयोग किया था गुजरात की लोग कला की तस्वीरे लेने के लिए ठीक है दोस्तों इनका जो पूरा फोकस था वो कुजरात की लुप्त होती हुई लोग कलाओ के उपर था जिस वज़े से इन्होंने अपने कैमरे दुवारा ली गई तस्वीरों में इन लोग कलाओ का को इकटा किया ठीक है अगले पॉइंट पर चलते हैं तो जो तीबट ने डिजिटल प्रिंडिंग और होलोग्राफिक की भी शुरुवात की थी दूसरे पॉइंट की बात करें तो इन्होंने स्थिर जीवन और आकरती विश्यों को जिसमें वस्तू को घनवादी रूप में विक्सित किया इन्होंने एक तरह से बोल सकते हैं कि इन्होंने गनवादी शैली में देखने को मिलता है ठीक है अगले पॉइंट की बात करें जोती भट ने बलोदा में छाप नामक कला गुरुप की स्थापना की थी जो की ग्राफिक कला से संबंधित है तो जोती भट ने कौन से गुरुप की से संबंधित है यह है ग्राफिक कला से संबंधित ठीक है अब आगे इनके पुरुषकारों की बात करें तो दोस्तों इनके पुरुषकार इतने जादा है कि शायद यहां लिखने के लिए पेज बहुत कम है मेरे पास वैसे तो पेज कभी कम पढ़ते नहीं है लेकिन इनके पुरुषकार बहुत जादा है पर फिर भी मैंने थोड़े बहुत कुछ कुछ चुनिंद पुरुषकार यहां लिख दिये ठीक है तो पहले पुरुषकार की बात करें तो राज्य परदशनी ग्राफिक प्रिंटिंग के लिए प्रथम पुरुषकार प्राप्त हुआ उसक 1961 से 62 में इटली सरकार की चात्रवर्ती प्राप्त ही थी जिसके कारण जो है इने मैंने भी पताया था पीछे एक कला का अधियन किया वो कौन सी कला थी वो थी इंटेगलियो इंटेगलियो का अधियन इन 1961 से 1962 में किया था इटली में ठीक है उसके बाद जो है इने राष्टी पति का स्वान पती का पुरुषकार भी मिला था वह मिला था in 1956 में तो इन्हें स्वानपटी का पुरुसकार कब मिला था 1956 में ठीक है आगे ललितकला अकैडमी गुजराद दुआरा गौरव पुरुसकार भी ने प्राप्त हुआ और अगले पॉइंट की बात करें तो बढ़ोधा विश्विध्या लेके चितरकला वे भाग के रीडर पद अगले पेश पर चलते हैं तो एक और इनका वो है पुरुसकार जो कि मैं बताना बोल गई दोस्तो इने जो है 2019 में पदमर्श्री से भी पुरुसकृत किया गया ठीक है पदमर्श्री से भी जो है 2019 में नवा जा गया उसके अलावा जो है इसके अलावा जो है इनको जो है डार्क टिकट डिजाइन के लिए पहला पुरुसकार प्राप्त हुआ तो जो पर प्रतम पुरुसकार पर भी जो हिने 25 वी वर्ष गाट पर डार्क टिकट डिजाइन के लिए प्रथम पुरुस्कार प्राप्त हुआ था ठीक है तो चलिए आगे इनके चितरों की बात करते हैं चितरो इनके जो प्रमुक चितर है इनका प्रमुक चितर है कलावरक्ष, देवी, प्रकृति, राम र हिंदुस्तानी है लिविंग वॉल, मैन अंडर द स्काई, सेल्फ पोर्ट्रिट, दोपहर की चाई, मन मोर बना यह इनके कुछ प्रमुक है आप मैं एक बार फिर से इने रिप्रीट कर देती हूं आप चाहे तो फिर साथ साथ भी बोल सकते हैं कलावरक्ष, देवी, हम हिंदुस्तानी है लिविंग वॉल, मैन अंडर द स्काई, सेल्फ पोर्ट्रिट, दोपहर की चाई, मन मोर बना यह इनके कुछ प्रमुक चीतर है वैसे इनके चितरों की किंती भी बहुत जादा है चितरों की संख्या भी बहुत जादा है पर कुछ जो पेमस चितर होते ह होई हम आपके समक्ष रख देते हैं उसके बाद एक-दो चितर हुआ जो के मैने शो भी कर रख चाह है देवी देखे दोस्तों यह वाला जो चितर है यह रख्या रितु आए यह वर्षारितु चितर जिसमें एक फेस दिखाया हूँ और मस्तिक्ष में एक मोर बना हुआ है और मोर की पूछ में जो बोल देते हैं उसमें कई मौसम दिखाए देना है तो इसलिए इसका नाम शायद वर्षारितु रखा हुआ है उसके बाद ये जल्थल नब ये वाला चितर जो है जल्थल नब है इसमें मचलियां भी दिखाए हुई है जो कि पानी के अंदर होती है इसमें कमल के फूल भी दिखाए हुए है जो कि पानी के बहार दिखाए देते हैं उसके अलावा इसमें पक्षियां भी उड़ते हैं और इसमें जो है इनोंने sun में दिखाया हुआ है इस जगा पर ठीक है तो ये जल्थल नभ इनोंने चितर दिखाया है जिसमें सब चीजे दिखाये देती हैं चितर में उसके अलावा last चितर है इनका forever together forever together जो है इनका ये वाला चितर है जिसमें दो ब्यक्ति एक साथ है, दो महिला पुरुष है, ठीक है, अगले पॉइंट पर चलते हैं, तो जोती भटका इखटा किया गया, सबसे अच्छा कारे कौन सा है, तो जोती भटका इखटा किया गया, सबसे अच्छा कारे पोटोग्राफी दस्तावीज, भई जो मैंने आपको बताया था, ये जो है, बोलोदा विश्विध्याले से संबन दित है, जो इनका फोटोग्राफी दस्तावीज है, ठीक है, उसके बाद इनके चितरों की बात करें, तो इनके चितर कहां कहां पर संग रही थे हैं, देखो दोस्तों, इनके चितर बहुत सारी जग़ों पर नियूँ योर्क में पर मस है, इसके अलावा, देख भूजियो में पर संग रही थे, इसके अलावा, इच्छे बेटश मूजियो के चितर बेख tääरों हे और इसके बात दूस्तों, तो इसके बात नियूज मूजियों के चितर हूज है, आपको अगर मेरी ये वीडियो तो इसको लाइक करना ना भूलेगा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा साथ ही साथ वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए और इसके लाब अगर कुछ चूट गया हो दोस्तों तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं ठीक है और तक यूर वाचिण